हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, हमारी Manohar Pandey book सीरीज में अब तक हम लोगों ने भारतीय राज व्यवस्था INDIAN POLITY के चैप्टर नंबर टेंथ न्यायपालिका यानी कि JUDICIARY के 90 क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। इस वीडियो में अब हम इस चैप्टर के रिमेनिंग लास्ट 27 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर 91 से क्वेश्चन नंबर 117 यानी कि 117 तक। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं और चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, यानी कि हाई कोर्ट का कोई जज है वो अपना त्याग पत्र रेजिग्नेशन लेटर किसे देता है? राष्ट्रपति को, भारत के मुख्य न्यायाधीश को, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को या फिर राज्य के राज्यपाल को। तो हमेशा ध्यान रहे, हाई कोर्ट के जो भी जज होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और वो अपना त्याग पत्र भी भारत के राष्ट्रपति को ही सौंपते हैं, रेजिग्नेशन भी प्रेसिडेंट को ही देते हैं। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन कहां से दी जाती है? अगर कोई हाई कोर्ट का जज रिटायर हो जाता है तो उसकी पेंशन कहां से आएगी? भारत की संचित निधि से, राज्य की संचित निधि से जहां उसने अंतिम सेवा की, विभिन्न राज्यों की संचित निधि से जहां जहां उसने सेवा की, या फिर भारत की आकस्मिक निधि से। सही आंसर है भारत की संचित निधि से, राज्यों की नहीं जाएगी, ध्यान रखें, भारत की संचित निधि पे जाएगी। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? रिटायरमेंट एज क्या है हाई कोर्ट के जजेस की, ये पूछा गया है। पैंसठ, साठ, बासठ या फिर अट्ठावन। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, बासठ वर्ष, सिक्सटी टू ईयर्स। ध्यान रहे, पंद्रहवें फिफ्टींथ संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1963 से हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की जो रिटायरमेंट एज है उसको 60 से बढ़ाकर बासठ किया गया था। उन्नीस सौ तिरसठ तक रिटायरमेंट एज 60 थी, आज की तारीख में बासठ है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के आचरण पर बहस की जा सकती है। उनके आचरण पर बहस कहां की जा सकती है? संसद में, विधानसभा में, लोकसभा में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आचरण पर बहस कहीं पर भी नहीं की जा सकती है, वो कोर्ट के अवमानना हो जाता है। तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दी अबव। चलिए नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कौन हटा सकता है? अगर हटाना हो हाईकोर्ट के जजेस को तो कौन हटा सकता है? विशेष बहुमत से पारित संसद के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति द्वारा, राष्ट्रपति अपनी ओर से, मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाईकोर्ट के जज हो चाहे supreme court के जज हो, दोनों को एक ही विधि से या एक ही प्रकार से हटाया जाता है और वो है विशेष बहुमत से पारित संसद के प्रस्ताव पर। लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी दोनों जगह अलग अलग प्रस्ताव विशेष बहुमत से पारित होना चाहिए और उसके बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने चाहिए, तो ही हाईकोर्ट और supreme court के जजेस को हटाया जा सकता। नेक्स्ट देखें, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं। इनकी सैलरी और जो भत्ते यानी कि जो अलाउंसेज होते हैं वो कहां से दिए जाएंगे? भारत की समेकित निधि से, राज्य की समेकित निधि से, भारत की आकस्मिकता निधि से या फिर राज्य की आकस्मिकता निधि से। सही आंसर है ऑप्शन बी, राज्य की समेकित निधि से। देखें, रिटायरमेंट के बाद इनकी जो पेंशन होगी वो तो भारत की संचित निधि से दी जाएगी, मगर जब तक ये सर्विस में है यानी कि रिटायरमेंट से पहले इनकी जो सैलरी है और जो भत्ते हैं, जो अलाउंसेज हैं, वो राज्य की समेकित निधि से दिए जाएंगे जिस राज्य के हाईकोर्ट में वो नियुक्त है। नेक्स्ट, भारत में उच्च न्यायालयों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और हमें बताना है कौन से कथन सही है। राइट स्टेटमेंट को चूज करना है। पहला, देश में 25 उच्च न्यायालय, बिल्कुल सही है, 25 उच्च न्यायालय। तीन उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार एक से अधिक पर है, ये स्टेटमेंट गलत है। ऐसे दो उच्च न्यायालय ही बचे हैं जिनका क्षेत्राधिकार एक से अधिक राज्यों पर है। एक है बॉम्बे हाई कोर्ट और दूसरा है गुवाहाटी हाई कोर्ट, तो केवल दो ही है। नेक्स्ट, किसी भी संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय नहीं है, गलत स्टेटमेंट है। दिल्ली का अपना खुद का हाई कोर्ट है, बाकी किसी का भी नहीं है, तो स्टेटमेंट गलत हो गया। दिल्ली जो कि यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की उम्र तक पद धारित करते हैं, बिल्कुल सही है, बासठ वर्ष उनका सेवानिवृत्ति आयु, रिटायरमेंट एज, तो सही है फर्स्ट और फोर्थ। ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट, मिलान करना है, यहाँ पे आपको संघ राज्य क्षेत्र दे रखे हैं और सामने कार्य क्षेत्र दे रखा है, यानी कि हाईकोर्ट कहाँ पे कौन सा लग रहा है ये पूछा गया है। पौंडीचेरी, पौंडीचेरी कौन से हाईकोर्ट पौंडीचेरी पे लगता है? अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और दमन एंड दीव। तो देखें जो अंडमान निकोबार है, अंडमान एंड निकोबार यहां पे लगता है कलकत्ता हाईकोर्ट, बी के आगे आ जाएगा फोर। लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप में लगता है केरल हाईकोर्ट, सी के आगे आ जाएगा वन। पौंडीचेरी जो है इस पर लगता है मद्रास हाईकोर्ट, तो ए के आगे आ जाएगा थ्री और दमन एंड दीव के आगे लगता है बॉम्बे हाईकोर्ट, बी के आगे आ जाएगा टू। तो three four one two, three four one and two, option A बिल्कुल इसका सही आंसर है थ्री फोर वन टू के साथ। नेक्स्ट, भारत में उच्च न्यायालयों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से कथन सही हैं, यानी कि राइट स्टेटमेंट्स को चूज करना है। पहला, देश में 25 उच्च न्यायालय हैं, क्वेश्चन पीछे रिपीट हो चुका है।
बिल्कुल है। तीन का क्षेत्राधिकार नहीं है, किसी संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय नहीं है, गलत है, दिल्ली का है, और बासठ वर्ष बिल्कुल सही। तो एक और चार ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अभी क्वेश्चन आया था थोड़ी देर पहले। नेक्स्ट, भारत के कितने उच्च न्यायालयों की अधिकारिता में एक से अधिक राज्य हैं? कितने ऐसे हाईकोर्ट हैं जिनके पास एक से ज्यादा राज्य हैं? दो, तीन, पांच या फिर सात। सही आंसर होगा ऑप्शन ए दो। और वो दो हाईकोर्ट हैं कौन कौन से? एक तो है बॉम्बे और दूसरा है गुवाहाटी जो कि आसाम में है। ठीक है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की अधिकारिता में आते हैं? कौन से ऐसे मामले हैं जो दोनों की अधिकारिता में आएंगे? पहला लिखा है केंद्र और राज्यों के बीच विवाद, ये केवल supreme court के पास जाता है। राज्यों के परस्पर विवाद, ये भी ध्यान रखें supreme court के पास जाता है। मूल अधिकारों का संरक्षण और या फिर संविधान के उल्लंघन का संरक्षण, तो supreme court और हाई कोर्ट दोनों की अधिकारिता में आता है ऑप्शन सी मूल अधिकारों का संरक्षण, protection of fundamental rights. Supreme court करते हैं अनुच्छेद बत्तीस के तहत और हाई कोर्ट करते हैं अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत। नेक्स्ट देखें, निम्न में से कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है? कौन सा उनका मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है, यह पूछा गया है। किसका? उच्च न्यायालयों का, हाई कोर्ट्स का। ऑप्शन फर्स्ट है परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, निरीक्षण क्षेत्राधिकार या फिर अपीलीय क्षेत्राधिकार। ये ऑप्शन ए, बी और डी तीनों के तीनों मुख्य क्षेत्राधिकार है, चाहे परामर्श हो, चाहे प्रारंभिक हो, चाहे अपीलीय हो। मुख्य कौन सा नहीं है? निरीक्षण क्षेत्राधिकार नहीं है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं। परमादेश एक प्रकार की रिट है जिसे इंग्लिश में कहा जाता है मैंडेमस। तो ये किस प्रकार की शक्ति के अंतर्गत आते हैं? संवैधानिक अधिकार, सांविधिक अधिकार, मौलिक अधिकार या फिर यह सभी अधिकार। तो जो परमादेश जारी करने की शक्ति है वो है संवैधानिक अधिकार, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के तहत। संविधान में जो भी आपको अधिकार दे रखे हैं वो उनके लिए कौन सी रिट जारी की जा सकती है? परमादेश यानी कि मैंडेमस। चलिए नेक्स्ट, जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन के लिए लेख जारी करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? कोई व्यक्ति अपना दायित्व पूरा नहीं कर रहा है, वो किसी पब्लिक ऑफिस में यानी कि किसी सरकारी पद पर है, तो उसे अपने दायित्व पूरा करने के लिए जो रिट जारी की जाती है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, उसे क्या कहा जाता है? पहला है उत्प्रेषण लेख, दूसरा है परमादेश, थर्ड है अधिकार प्रच्छा और चौथा है बंदी प्रत्यक्षीकरण। उत्प्रेषण का मतलब होता है सर्टियोररी, परमादेश का मतलब होता है मैंडेमस, अधिकार प्रच्छा का मतलब होता है को वारंटो और बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब होता है हैबियस कॉर्पस, ये इंग्लिश में कहा जाता है। तो ऐसी जो रिट है वो है परमादेश यानी कि मैंडेमस। इसका मतलब होता है वी कमांड, हम आदेश देते हैं, इसको कहा जाता है, इसका अर्थ है वी कमांड यानी कि हम आदेश देते हैं। कोर्ट किसे आदेश देता है? उस इंसान को जो पद पर है, सरकारी पद पर, अपने दायित्व को पूरा नहीं कर रहा है। नेक्स्ट देखें, अंडमान एवं निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? अंडमान निकोबार जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, उसको, उसका जो हाईकोर्ट है वो उसके ऊपर कौन सा हाईकोर्ट लगता है? आंध्र प्रदेश, कोलकाता, मद्रास या फिर उड़ीसा। तो अगर आप भारत का नक्शा देखेंगे तो अंडमान निकोबार बंगाल की खाड़ी में स्थित है, बे ऑफ बंगाल में। तो वहां पे किसका लगेगा? कोलकाता, क्योंकि निकटतम हाईकोर्ट वही है, कोलकाता का हाईकोर्ट लगता है। नेक्स्ट, जब किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश प्रशासनिक हैसियत से काम करता है तो वो अधीन होता है। यानी कि अगर कोई मुख्य न्यायाधीश प्रशासनिक हैसियत से एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क से काम करेगा तो किसके अधीन होगा? कौन? हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस, उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों में से किसी एक के अधीन, भारत के मुख्य न्यायाधीश दोहरी भूमिका निभाता है, राज्य के राज्यपाल की विवेकी शक्तियों के और या फिर इस विषय में मुख्यमंत्री को प्रदत्त विशेष शक्तियों के। तो सही आंसर है भारत का जो मुख्य न्यायाधीश है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो दोहरी भूमिका निभाता। चलिए नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? अगर किसी कोर्ट में कार्यवाही लंबित हो रही है, धीरे हो रही है, उसको प्रोसीडिंग्स बहुत धीरे गति से आगे बढ़ रही है, तो कौन सी रिट जारी की जाएगी? परमादेश, उत्प्रेषण, प्रतिषेध या फिर अधिकार प्रच्छा। तो रिट जारी होगी परमादेश। परमादेश को कहा जाता है मैंडेमस। और ये रिट जारी का मतलब यह है काम आपको क्या करना है, थोड़ा सा फास्ट स्पीड से करना है, लंबित तरीके से नहीं करना। नेक्स्ट, किस याचिका के अंतर्गत न्यायालय, अवर न्यायालय या किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष लंबित किसी मामले को उच्चतर प्राधिकारी या न्यायालय में स्थानांतरित करने का आदेश देता है? यानी कि भारत के लोअर कोर्ट्स में अगर कोई मामला चल रहा हो तो कौन सी रिट जारी करके जो हायर कोर्ट्स हैं वो उस मामले को अपने पास मंगवा सकते हैं? ऑप्शंस हैं परमादेश, अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेषण या फिर निषेध। सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्प्रेषण, जिसे कहा जाता है सर्टियोररी। ये रिट जारी करके निचले न्यायालयों से, लोअर कोर्ट से, अधीनस्थ न्यायालय वगैरह से, जो हायर कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट वगैरह या supreme court, वो केस को अपने पास क्या कर लेते हैं, ट्रांसफर करवा देते हैं, यानी कि स्थानांतरित करवा देते हैं। रिट कौन सी है? उत्प्रेषण। नेक्स्ट, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का विवाद इलाका इलाहाबाद हाईकोर्ट के समक्ष है, वो किस प्रकार की याचिका है, किस प्रकार का मुकदमा पूछा गया है? परमादेश, स्वत्वाधिकार मुकदमा, क्षतिपूर्ति का दावा या फिर न्यायिक पुनरीक्षण याचिका। तो जो बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि का जो विवाद है इलाहाबाद हाईकोर्ट के अधीन जो आता है वो है ऑप्शन बी स्वत्वाधिकार मुकदमे के तहत। ध्यान रखें, इलाहाबाद हाईकोर्ट भारत का सबसे बड़ा हाईकोर्ट है, सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है। यहाँ पे 160 जजेस जो है वो बैठते हैं। तो भारत का सबसे बड़ा हाईकोर्ट कौन सा है जजेस के मामले में? इलाहाबाद हाईकोर्ट है। और सबसे छोटा पूछ ले तो सिक्किम का उच्च न्यायालय, सिक्किम का हाईकोर्ट है जहां पे खाली तीन जज बैठते, ठीक है। नेक्स्ट, बंबई उच्च न्यायालय के निम्नलिखित में से किस एक स्थान पर न्यायपीठ नहीं है? बॉम्बे का जो हाईकोर्ट है उसकी न्यायपीठ का मतलब होता है सीट। हाईकोर्ट की अलग अलग बेंच का होती है अलग अलग जगहों पे। बॉम्बे हाईकोर्ट की कहां पे नहीं है पूछा गया है। नागपुर, नागपुर में है। पणजी, पणजी में है। बॉम्बे हाईकोर्ट बॉम्बे और गोवा दोनों का कॉमन है। पुणे, पुणे में नहीं है, औरंगाबाद में है। तो कहां पे नहीं है? ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, पुणे। नेक्स्ट देखें, कथन और कारण है, हमको सही बताना है। तो कथन देखें, न्यायालय के आदेशों की जानबूझकर अवज्ञा करना या उनका पालन ना करना तथा न्यायिक व्यवहार के बारे में अनादर सूचक भाषा का प्रयोग करना न्यायालय की अवमानना की कोटि में आता है। बिल्कुल सही है, इसको कहा जाता है इंग्लिश में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, न्यायालय की अवमानना। कारण, न्यायिक सक्रियतावाद न्यायपालिका को अवमाननापूर्ण व्यवहार को दंडित करने के दंडात्मक अधिकार दिए बिना कार्यान्वित नहीं किया जा सकता। तो ये भी बिल्कुल सही है, मगर ये जो कारण है ये इस कथन की व्याख्या किसी भी तरीके से नहीं करता है। तो ए भी सही है, आर भी सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो option B will be the right answer. Next देखें, वापिस कथन और कारण है, तो देखते हैं कथन। जनहित याचिका जन सहयोगी नागरिकों को न्यायालय तक जाने की स्वीकृति देती है। जनहित याचिका यानी कि पीआईएल बिल्कुल सही है। जो जन सहयोगी नागरिक हैं वो उनके बिहाफ पे कहां जा सकते हैं? कोर्ट में जा सकते हैं। कारण, जन सहयोगी व्यक्ति उस व्यक्ति के लिए न्याय मांग सके जो किसी कारण से न्यायालय तक पहुंच पाने में असमर्थ। बिल्कुल सही है, यही कारण है कि जनहित याचिका का कॉन्सेप्ट भारत में आया है। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की बिल्कुल सही व्याख्या भी कर रहा है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, वापिस कथन और कारण है। भारतीय नागरिकों के अधिकारों को संरक्षित करने में उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय की अपेक्षा बढ़िया स्थिति में। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, देखेंगे कैसे अभी। उच्च न्यायालय के पास सर्वोच्च न्यायालय से ज्यादा शक्तियां हैं इस मामले में, किसमें? अधिकारों को संरक्षित रखना है। बिल्कुल सही कारण, सर्वोच्च न्यायालय केवल मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए ही परमादेश जारी कर सकते हैं। बिल्कुल सही कारण दिया हुआ है, कथन कारण सही है और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या कर रहा है। देखें क्या है।
जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके पास रिट जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 32 के तहत, आर्टिकल 32 के तहत, मगर सर्वोच्च न्यायालय केवल और केवल मूल अधिकारों को लागू करने के लिए ही रिट जारी कर सकता है, जबकि जो भारत का उच्च न्यायालय है इसकी रिट जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 226, और ये मौलिक अधिकारों के साथ साथ सभी उच्च न्यायालय दूसरे संवैधानिक अधिकारों को लागू करने के लिए भी रिट जारी कर सकते हैं। तो ज्यादा शक्तियां उच्च न्यायालय के पास, इसीलिए ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण है? जो अधीनस्थ न्यायालय होते हैं यानी कि जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं उनकी कार्य पद्धति का परीक्षण कौन सी रिट के द्वारा किया जाता है? अधिकार पृच्छा, परमादेश, उत्प्रेषण या फिर बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्प्रेषण, जिसे कहा जाता है सर्टियोररी। इसी के द्वारा क्या किया जाएगा? अधीनस्थ न्यायालय की कार्य पद्धति का परीक्षण किया जाएगा। नेक्स्ट, भारत में चलित न्यायालय की अवधारणा किसके द्वारा प्रवृत्त की गई? चलित न्यायालय का मतलब होता है मोबाइल कोर्ट्स। मोबाइल कोर्ट्स यानी कि न्याय आपके द्वारा, आपको कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं है, अलग अलग जगहों पे हियरिंग होती है। इसकी अवधारणा किसके द्वारा की गई? न्यायमूर्ति भगवती, श्री राजीव गांधी, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम या फिर प्रतिभा पाटिल। तो यह किया गया था भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति, भारत के missile man doctor APJ Abdul Kalam ji द्वारा। ठीक है, न्यायमूर्ति भगवती जी ने किसका कॉन्सेप्ट भारत में लागू किया? पीआईएल। पीआईएल यानी कि जनहित याचिका, इसीलिए इनको भारत में जनहित याचिका का जनक भी कहा जाता है, father of PIL in India. Next, जिला न्यायाधीश शब्द संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? जिला न्यायाधीश यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो शब्द है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में है? तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का मेंशन है संविधान के अनुच्छेद 233 में। ऑप्शन डी बिल्कुल इसका सही आंसर होगा। और अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, क्वेश्चन नंबर 117। देखें, ग्राम न्यायालय अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा है, कौन से कथन सही है वो हमें बताना है। पहला, इस अधिनियम के अनुसार ग्राम न्यायालय केवल सिविल मामलों की सुनवाई कर सकता है, आपराधिक मामलों की नहीं। यह गलत है, आपराधिक मामलों की भी कर सकता है। अगला, यह अधिनियम स्थानीय सामाजिक सक्रियता वादियों को मध्यस्थ सुलहकर्ता के रूप में स्वीकार करता है। बिल्कुल से मध्यस्थता के तहत जो है ये क्या होगा, सॉल्व होगा। और जो सामाजिक सक्रियतावादियों को क्या करता है, ये मानता है, मध्यस्थ सुलहकर्ता मानता है या स्वीकार करता है। तो केवल स्टेटमेंट दो सही है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थे Manohar Pandey book सीरीज के INDIAN POLITY के चैप्टर नंबर टेंथ न्यायपालिका यानी कि JUDICIARY के क्वेश्चन नंबर 91 से क्वेश्चन नंबर 170 के डिटेल्ड सॉल्यूशंस। और इसी के साथ ये चैप्टर टेंथ जो है वो कंप्लीट हो जाता है।
तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.